इलेक्ट्रिक पावर हमने पढ़ा, अब इसका प्रैक्टिकल लाइफ में क्या एप्लीकेशन है, क्या करेंगे हम प्रैक्टिकल लाइफ में, क्या क्यों पढ़ा, तो हम इसके लिए कुछ शॉपिंग करने चलते हैं। अगर मैं आपसे बोलूं कि हमको फ़ैन ख़रीदना है, तो फ़ैन ख़रीदने के लिए जब आप शॉप पे जाएंगे तो आपके कुछ क्राइटेरियाज होंगे, that is price. Price क्या होना चाहिए, हमारे बजट में आना चाहिए, सस्ते सस्ता आना चाहिए। सेकंड आरपीएम, आरपीएम मतलब कि राउंड पर मिनट। जब कोई कोई फ़ैन चलता है तो वो एक मिनट में कितने राउंड लेता है, जितने ज़्यादा राउंड लेगा उतना तेज फ़ैन होता है, मतलब उतना अच्छा क्वालिटी हो गया। थर्ड ट्रस्ट, मतलब कि मॉडल और कंपनी, हमारा अलग अलग ब्रांड होता है उससे हम उस करते हैं। और उसके बाद हम देखेंगे क्या, डिज़ाइन, शेप या साइज़, छोटा चाहिए, साइज़ कितनी चाहिए और डिज़ाइन कैसी चाहिए। इन चीज़ों को हम देखते हैं। अब अगर मैं बोलूं कि आपके पास तीन फ़ैन हैं, तीनों का आरपीएम सेम है, तीनों का डिज़ाइन सेम है और तीनों का ब्रांड जो है वो अलग-अलग है, बट तीनों ही ब्रांडेड हैं। बट सब कुछ सेम होने के बावजूद इसका जो प्राइस है ये है टू थाउजेंड रुपीज़, इसका प्राइस है एटीन हंड्रेड रुपीज़ एंड इसका प्राइस है ट्वेल्व हंड्रेड रुपीज़। इतना डिफ़र कैसे, क्यों एक ब्रांड इतने रुपए में दे रहा है और एक ब्रांड इतने में दे रहा है? तो अब की बार जब भी आप कोई चीज़ शॉपिंग करने जाएं, किसी भी इलेक्ट्रिकल अप्लायंस की शॉपिंग करने जाएं, तो एक फैक्टर और आपको देखना है, that is power. जब भी आप कुछ खरीदने जाएंगे पावर, क्योंकि सब कुछ सेम होने के बावजूद भी अगर मैं ये वाला फैन लेके आता हूँ घर में, तो ये पावर जो है, इसकी पावर क्या होगी, ज़्यादा होगी। मतलब कि सपोज इसकी पावर है एटी what और इसकी पावर है फिफ्टी what और इसकी पावर है सिक्सटी what. मतलब कि ये जो हमारा घर का जो बिल है वो बढ़ाएगा, ये ज़्यादा पावर वाला है तो ये इसमें इलेक्ट्रिकल बिल ज़्यादा आएगा, और ये कम पावर वाला है तो इसमें इलेक्ट्रिसिटी बिल कम आएगा। It means अब हमें एक नया फैक्टर और क्या देखना है शॉपिंग करते समय, पावर फैक्टर। ठीक, आपका इलेक्ट्रिक बिल कैसे कैलकुलेट होता है ये भी हम आगे वीडियो में देखेंगे। एक जगह और देखते हैं, जैसे कि मैं कोई डिवाइस अप्लायंसेस लेके आया तो मैंने देखा, मैंने सबसे पहले इसमें क्या मार्क किया हुआ है, पावर, कि इसका पावर कितना है। जब मैं ये प्रोडक्ट खरीदने गया तो वहाँ twelve hundred, eighteen hundred, two thousand and और भी ज़्यादा थे, लेकिन हमने भी उसको क्या देखा, सबसे पहले कौन सा फैक्टर देखा, पावर रेटिंग। तो आप कभी भी कुछ भी खरीदेंगे आपको एक चीज़ और क्या देखनी है, इन चीज़ों में आप क्या देखनी है, प्राइस, आरपीएम, ट्रस्ट और डिज़ाइन के साथ साथ पावर को भी आपको हाईलाइट करना है।